हेलो फ्रेंड्स, विल्कम टू माई कीचन ये देखिए हमारे मस्त वाले भेल क्या लाजवाब लग रहे हैं तो जिस तरह से हमें ए खाने में टेश्टी लगे आई होब कि उसी तरह से आपके भी फिर्ट मन जाएंगे और इस बार तो कोरोना वाइरिस की विज़े से आप भी इने खूब मिस कर रहे होंगे क्योंकि रेडी और ठेले पर इस भेल को खाना खत्रे से खाली नहीं है तो चलिए फ्रेंड्स, जटपट बनाना इस्टार्ट करते हैं हमारे चटपटे से भेल यह वाल रेसिपी छोटो से लेकर बड़ो तक सबको बहुत ही पसंद आएगी और बनाने में तो इसे मेक्सिमिप दो मिनिटी लगते हैं तो चलिए फ्रेंड्स, जटपट बनाना इस्टार्ट करते हैं हमारे चटपटे भेल तो देखिए हमने हाई फ्लिम पर इस कड़ाई को गरम कर लिया इसके अंदर हमने दो चमस भर के तिल का तेल डाल लिया जैसा कि हम आपको हमेशा ही बताते हैं कि रिफाइंड ओल खाना हमारे सेथ के लिए बहुत हामफुल है इसलिए हमने इसमें तिल का तेल एड़ किया है फिर भी मरजी आपकी है आप चाहें तो कोई भी वेजिटेबल ओयल ले सकते हैं इसमें हम एक चोथाई कप कच्ची मौंगफिली के दाने डाल देंगे अगर आपके पास में सिक्ये हुए मौंगफिली के दाने हो तो आपको इनको तेल के अंदर रोश्ण में करना है इसे हम हाइफ लिम पर लगबग एक से ड़ेड़ मिनिट तक फ्राइ कर लिया इसे हम एक बरतन के अंदर निकाल लेंगे हम इसे उसी बरतन के अंदर निकाल लेंगे जिसमें हमें बेल त्यार करनी है इसी बचे हुए तेल के अंदर हमने दो कब भरके मूर्मुरे डाल दिये इन मूर्मुरों को हमने हाई फ्लेम पर लगातार चलाते हुए 3-4 मिनिट तक फ्राई कर लिया इनको रोष्ट करने से इसमें बहुती करंची सा टेस्ट आएगा जिसे हमारे भेल बहुती टेस्टी लेगेगी हमें फ्राई किये हुए मूर्मुरों को भी हम उसी बरतन के अंदर निकाल लेते हैं जिसमें हमने मूंग फ्ली डाली है आपको ध्यान रखना है कि आपको बड़ा सा बरतनी ही लेना है ताकि आपको सभी चीज़ों को मिलाने के अंदर परेशानी नहीं हो ये देखिए हमारे मूंग फ्ली की दाने और मूर्मुरे ठंडे हो चुके हैं अब हम इसमें बाके की चीज़े भी एड़ कर देते हैं ये हमने बारिक टुकडो में कटी हुई एक हरी मिर्चली है अगर आपके हरी मिर्चली जाद तिक हो तो आप उसमें से बीज निकाल करके ले सकते हैं या फिर आप चाहें तो इसकी भी कर सकते हैं ये हमने बारिक कर और काट करके पहले ही रेड़ी कर लिया था इसे भी हम डाल देंगे यह हमने एक चमच भर के रोग सोल्ट यानि की काला नमक डाल दिया आप चाहें तो साधा नमक भी डाल सकते हैं फ्रेंड्स यहां पर हम आपको एक सजसन देना चाहेंगे कि अगर आप वाइट नमक खात के चाट मसाला डाल दिया एक चमच से थोड़ा सा कम गरम मसाला डाल दिया मसालों की क्वांटेटी आप अपनी पसंद के कोडिंग कम ज्यादा कर सकते हैं या फिर आप इनको अपनी पसंद के कोडिंग कोई मसाला डाल सकते हैं या फिर कोई मसाला इसकिप कर सकते हैं यह आ दाल लेते हैं बाकी की चीजे हम बाद में एड़ करेंगे ताकि हमें इन सब चीजों को मिलाने के अंदर प्रोब्लम नहीं हो इन सब चीजों को अच्छे तरीकी से मिलाने के बाद हमने इसमें दो चमस भरके टमेटो केचप लगबग धाय चमस के करीब इमली की चटनी डाल यह हमने एक चमज भरके निम्बू का रजबी डाल दिया यह हमने थोड़े से शेव बुजिया भी इसके अंदर एड़ कर दे हैं अगर आपके पास में इमली की चटनी बनाई हुई नहीं हो तो राइट साइड में एक आई बटन आ रहा है उसके उपर क्लिक करके आप देख स तो फ्रेंड्स हमारे इस तीखे चटपटे मज़ेदार से बेल को देखकर आ गया होगा ना डेफिनेटिल मुमी पानी आप भी बनाए खाये और इंजोई कीजिए और अगर आपको हमारा ये वाला वीडियो पसंद आया हो तो प्रेजी से लाइक कीजिए हमारे चैनल को सब हमेड़े देड़े येगा तैंसो लाइज